So hey guys welcome back to shalini academics. मेरा नाम शालिनी वर्मा है और मैं लौट आई हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। सो गाइस आज हम बात करने वाले हैं सिलेबस के बारे में। जी हाँ, हम डिस्कस करेंगे सिलेबस 2024 एंड 25, क्या क्या आपका सिलेबस आने वाला है, कितना कितना आपने कोर्सेज में कवर करना है, आज हम उन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। सो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, बिकॉज इस चैनल पर न्यू न्यू और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती रहती है। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका न्यू सेशन स्टार्ट हो रहा है, तो आप स्टार्ट करने से पहले डेफिनेटली ये जानना चाहेंगे कि आपको कितना पढ़ना है, किस चैप्टर में से कितना आएगा, कौन कौन से चैप्टर्स जो हैं वो नहीं पढ़ने हैं, ताकि जो आपके एफर्ट्स हैं वो वेस्ट ना जाएं। तो उसी के लिए सिलेबस को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो सबसे पहले ना मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे देख सकते हैं अपना सिलेबस। आपने क्या करना है ना, आपने न्यू टैब ओपन करना है, आप गूगल पे आ जाओ और यहाँ पर आप टाइप कर दो CBSE syllabus 2024 एंड 25। तो जैसे आप ये टाइप कर देंगे, आप एंटर दबा दीजिए, देन आपको ना इस तरीके से एक पेज खुल के मिलेगा। सो यहाँ पर ना C B S E academics dot nic dot in की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपने इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आ गया आपका प्यारा सा सिलेबस। सो आप देख सकते हैं 2024 एंड 25 का ये सिलेबस है, यानी कि न्यू करिकुलम जो है उसी के अकॉर्डिंग है। सो यहाँ पर मेनली जो है आपको चार क्लासेस का मिल जाएगा, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ। बाकी का भी आ गया है, कैसे देखना है वो मैं बताऊंगी आपको, लेकिन अभी मैं फाइनली इस पे फोकस करना चाहती हूँ। सो अगर आप नाइन्थ के स्टूडेंट हैं या टेंथ के स्टूडेंट हैं तो आपने ये ओपन करना है, और अगर आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ के हैं तो आपने ये ओपन करना है। सो फाइनली हम नाइन्थ और टेंथ का देख लेते हैं। अगर आपके कोई लैंग्वेज सब्जेक्ट है जैसे हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी, तो आप इस पर क्लिक करके ओपन कर लीजिए। लेकिन अगर आपके कोई मेन सब्जेक्ट हैं जैसे मैथ्स, साइंस, एसएसटी, एसएसटी का हिंदी में भी दे रखा है, तो आप इन पे आ सकते हैं। अब मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगी आपसे मैथ्स का सिलेबस। तो मैंने जैसी मैथ्स पे गई, मैं उस पर क्लिक कर रही हूँ। अब यहाँ पर क्या हुआ ना, इस तरीके से एक पेज खुल जाएगा, आपको दिख रही है एक पूरी पीडीएफ है ये। लेकिन ना इंपॉर्टेंट बात ये है कि ना यहाँ पर नाइन्थ का भी सिलेबस है और टेंथ का भी है। तो आपने करना क्या है ना, आपने ढंग से चेक करना है। जो ऊपर है वो आपको नाइन्थ का मिलेगा और जो नीचे है वो आपको टेंथ का सिलेबस मिलेगा। तो यहाँ पर ना देखो एक ब्लू प्रिंट दे रखा है कि भैया आपका चैप्टर नंबर वन जो है वो नंबर सिस्टम है, दस मार्क्स का आएगा, एल्जेब्रा ट्वेंटी मार्क्स का आएगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपकी चार नंबर की आएगी, ज्योमेट्री आपकी ट्वेंटी सेवन की आएगी, मेंसुरेशन आपकी जो है वो आएगी थर्टीन की, एंड स्टैटिस्टिक आएगी आपकी सिक्स की।
सो, ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए मैं आपको दिखा देती हूँ कि पहला चैप्टर आपका रियल नंबर है देन पॉलिनोमियल्स है then linear equation in two variable है देन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं। आप टिक लगा लीजिए कौन कौन सी चीज़ें जो आपने पढ़नी है यहाँ से आपको सब कुछ मिलेगा। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप नीचे जाके स्क्रॉल डाउन करेंगे ना तो यहाँ पर हो जाता है टेंथ का स्टार्ट। अब टेंथ में आप देख सकते हैं सारे चैप्टर कितने कितने मार्क्स के आएंगे वो बता रखा है कि 80 मार्क्स को किस तरीके से जो है आपको बांट के दे रखे हैं कि कितने चैप्टर में से क्या आएगा। सो, यहाँ पर अगेन टेंथ का सिलेबस दे रखा है। तो आपने करना कुछ नहीं है, आपने बस CBSE syllabus डालना है 2024 एंड 25 का। देन आप CBSE academic की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, आपको सिलेबस मिल जाएगा। आपको मैथ्स का चाहिए आपने मैथ्स का ले लिया, अगर आपको साइंस का चाहिए आप साइंस पे क्लिक कर दो। तो इस तरीके से एक और पीडीएफ खुल के ये सारा जो सिलेबस है वो आपका साइंस का है। मैं इस चैनल पे हर एक सिलेबस के बारे में ना ढंग से बता दूंगी आपको, ताकि आपको दिक्कत ही ना हो कि भाई कहाँ से क्या करना है कितना करना है। तो वो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझाई जाएंगी। लेकिन ये जो वीडियो है ये मेनली इसलिए थी कि आप किस तरीके से सारे सिलेबस को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन सिलेबस की अंडरस्टैंडिंग भी बहुत ज़रूरी है कि कितने चैप्टर में से क्या आ रहा है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए आप एक बार देख लो, गो थ्रू कर लो कि क्या क्या सिलेबस है। उसके बाद हम तो हैं ही आपको बताने के लिए, ताकि आपको दिक्कत ना हो कि भाई हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। सो बेसिकली अब मैं आना चाहूँगी इलेवेंथ ट्वेल्थ पे, और जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा जो मेन सब्जेक्ट है वो फिज़िकल एजुकेशन है। मैं फ़िज़िकल एजुकेशन बहुत अच्छे से पढ़ाती हूँ। सो मैंने फ़िज़िकल एजुकेशन का ये न्यू सिलेबस जो कि ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव का है आपके सामने खोल दिया है, ताकि आपको दिक्कत ही ना हो। अब आप देख सकते हैं इतना अच्छे तरीके से प्रेजेंटेशन कर रखी है ना कि इंसान को दिक्कत ही नहीं होती है कि भैया सत्तर मार्क्स की तो मेरी थ्योरी है और तीस मार्क्स का मेरा प्रैक्टिकल है, सौ मार्क्स का पेपर आने वाला है, सत्तर में से कितने में से क्या क्या आने वाला है वो सब बहुत अच्छे से समझा रखा है। तो ज़रूरी ये है कि आप ढंग से पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, ताकि आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकें। So all the best, I hope आपको समझ आया होगा। लेकिन यहीं पे ही है कि अगर इलेवेंथ का ऊपर है तो नीचे ट्वेल्थ का है, एंड आप देख सकते हैं दोनों का। बाकी मैं डिटेल में एक वीडियो लेके आऊँगी ताकि आपको दिक्कत बिल्कुल भी ना हो और आप समझ सकें कि क्या क्या सिलेबस में किस तरीके से आपने हैंडल करना है। So if you really like my videos and आपको ये ऑथेंटिक लगी है और आपको कुछ हेल्प मिली है मेरी वीडियो से, you can stay connected to my channel. Just press the bell icon given below and all your support matter to us. So thank you guys, thank you very much.